ना दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Educational Adda में। दोस्तों, हम लोग current affairs के सीरीज को देख रहे हैं, जिसमें हम लोग पूरे एक साल के current affairs को वन लाइनर के माध्यम से कवर करेंगे। अभी तक हम लोगों ने अप्रैल माह तक के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया। आज हम अप्रैल माह के बचे हुए कुछ current affairs और मई माह के current affairs को कवर करेंगे। अगर आपने हमारी पहली वीडियोस को नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा, क्योंकि सभी एग्जाम में current affairs काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो current affairs पर आपकी पकड़ होनी बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप हमारे पहले के वीडियोस को देख लीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी आने वाली सारी महत्वपूर्ण वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। पहला प्रश्न है, 24 अप्रैल 2023 को टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज 7000 रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो दोस्तों, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज 7000 रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी के एल राहुल बने। कौन बने? के एल राहुल। अगला प्रश्न है, 24 अप्रैल 2023 को कहाँ खोंग खोंगजोम दिवस मनाया गया? तो खोंगजोम दिवस मणिपुर में मनाया गया। कहाँ मनाया गया? मणिपुर में मनाया गया। अगला प्रश्न है, 24 अप्रैल 2023 को किस देश में फंसे हुए लगभग 500 भारतीयों को लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया? तो ऑपरेशन कावेरी कहाँ फंसे भारतीयों को लाने के लिए किया गया? तो सूडान में फंसे हुए भारतीय नागरिकों को लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी की शुरुआत की गई। अगला प्रश्न है, बार्सिलोना ओपन खिताब 2023 किसने जीता? तो बार्सिलोना ओपन खिताब 2023 के विजेता कार्लोस अल्काराज हैं। कौन है? कार्लोस अल्काराज। अगला प्रश्न है, 24 अप्रैल 2023 को सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया? तो सचिन तेंदुलकर के नाम पर सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में एक गेट का अनावरण किया गया। अगला प्रश्न है, कहाँ में 900 फीट पर दुनिया के दूसरे सबसे गहरे ब्लू होल का खुलासा किया गया? तो मैक्सिको में किया गया ब्लू होल का खुलासा। अगला प्रश्न है, किस राज्य के मनामदुरई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग दिया गया? तो मनामदुरई मिट्टी के बर्तन को जीआई टैग दिया गया, जो कि तमिलनाडु का है। तो तमिलनाडु के मनामदुरई मिट्टी का के बर्तन को जीआई टैग मिला है। अगला प्रश्न है, 25 अप्रैल 2023 को डीआरडीओ और भारतीय नौसेना ने कहा बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया? तो डीआरडीओ और भारतीय नौसेना के द्वारा उड़ीसा में बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंडर इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया गया। कहाँ किया गया? ओडिशा में किया गया। अगला प्रश्न है, 25 अप्रैल 2023 को माना को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया, यह किस राज्य में स्थित है? तो माना उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में, जिसे पहला भारतीय गांव घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, 25 अप्रैल 2023 को किस आईआईटी के वैज्ञानिक ने टाइम बम लिक्विड मार्बल विकसित किया? तो आईआईटी गुवाहाटी के वैज्ञानिक के द्वारा टाइम बम लिक्विड मार्बल विकसित किया गया। कहाँ कहाँ के वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? आईआईटी गुवाहाटी के द्वारा। अगला प्रश्न है, 25 अप्रैल 2023 को किसे प्रतिष्ठित गोल्ड मेडल मैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो गोल्ड मैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित एलेसेंट्रा कोराब को किया गया। किसे किया गया? एलेसेंट्रा कोराब को। अगला प्रश्न है, 26 अप्रैल 2023 को एसबीआई ने कहाँ अपनी चौथी स्टार्टअप केंद्रीय शाखा का उद्घाटन किया? तो एसबीआई के द्वारा मुंबई में अपनी चौथी स्टार्टअप केंद्रीय शाखा का उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न है, 26 अप्रैल 2023 को शारजाह स्टेडियम ने में कि, किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पर एक स्टैंड का नाम रखा गया? तो सचिन तेंदुलकर के नाम पर शारजाह स्टेडियम में एक स्टैंड का नाम रखा गया। अगला प्रश्न है, 27 अप्रैल 2023 को दो दो सौ टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज कौन बने हैं? तो शाहीन अफरीदी बने हैं 200 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज। अगला प्रश्न है, 27 अप्रैल 2023 को सूचना अनुसार किस देश की कंपनी अयोध्या में बायोडीजल परियोजना शुरू करेगी? तो बर्लेनियम बर्लेनियम की कंपनी अयोध्या में बायोडीजल परियोजना की शुरू कर शुरू करेगी। अगला प्रश्न है, 27 अप्रैल 2023 को किस देश का कॉमर्शियल लूनर लैंडर चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया? तो जापान का था कॉमर्शियल लूनर लैंडर जो चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया। अगला प्रश्न है, 28 अप्रैल 2023 को किस देश ने रतन टाटा को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया? तो ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया देश ने रतन टाटा को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न है, 28 अप्रैल 2023 को जारी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक सैन्य व्यय में शीर्ष पर रहा है? तो सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका वैश्विक सैन्य व्यय में शीर्ष पर रहा है। कौन रहा है? अमेरिका रहा है। अगला प्रश्न है, 28 अप्रैल 2023 को फिल्म फेयर अवार्ड 2023 के तहत सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में किसे सम्मानित किया गया? तो आलिया भट्ट को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में रूप में सम्मानित किया गया।
अगला प्रश्न है 28 अप्रैल 2023 को किस आईआईटी ने साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम शुरू किया? तो आईआईटी कानपुर के द्वारा साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम शुरू किया गया। अगला प्रश्न है 28 अप्रैल 2023 को भारत और किस देश ने संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर के सातवें संस्करण का आयोजन किया? तो यूके के द्वारा किया गया अजय वॉरियर के सातवें संस्करण का आयोजन। अगला प्रश्न है 28 अप्रैल 2023 को माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय अर्जुन वाजपेयी बने। कौन बने? अर्जुन वाजपेयी बने। अगला प्रश्न है 28 अप्रैल 2023 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 12,000 रन बनाने वाले दूसरे सबसे तेज एशियाई बल्लेबाज कौन है? तो बाबर आजम है। अगला प्रश्न है 29 अप्रैल 2023 को भारत की महिला राफेल पायलट शिवांगी सिंह किस देश के वॉरगेम में वायुसेना के टीम का हिस्सा बनी? तो दोस्तों फ्रांस के वॉरगेम में भारतीय महिला राफेल पायलट शिवानी सिंह वायुसेना की टीम की हिस्सा बनी। अगला प्रश्न है 29 अप्रैल 2023 को किस संस्था ने स्टेट ऑफ ग्लोबल क्लाइमेट शीर्षक पर एक रिपोर्ट जारी की है? तो डब्ल्यूएमओ के द्वारा स्टेट ऑफ ग्लोबल क्लाइमेट शीर्षक पर एक रिपोर्ट जारी की गई है। अगला प्रश्न है 29 अप्रैल 2023 को किसे चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है? तो दलाई लामा को मिला है चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। अगला प्रश्न है 29 अप्रैल 2023 को किस देश ने चैट जीपीटी का प्रतिबंध giga chat AI chatbot launch किया है? तो रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है गीगा चैट एआई चैटबॉट। अगला प्रश्न है फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो ओडिशा एसपी के द्वारा, एफ एफ सी के द्वारा, उड़ीसा एफसी के द्वारा हीरो सुपर कप 2023 जीता गया। और किसे हराकर जीता गया? तो बेंगलुरु एफसी को हराकर जीता गया। अगला प्रश्न है 29 अप्रैल 2023 को भारत ने किस देश के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने की घोषणा की? तो net zero innovation virtual centre बनाने की घोषणा यूके के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? यूके के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है 30 अप्रैल 2023 को किस देश के स्वास्थ्य मंत्री ने देश की पहली गर्भपात गोली को मंजूरी दी है? तो जापान के स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा गर्भपात गोली को मंजूरी दे दी गई है। अगला प्रश्न है 30 अप्रैल 2023 को किस कंपनी को Navratna central public sector enterprises का दर्जा मिला है? तो रेल विकास निगम लिमिटेड को नवरत्न सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज का दर्जा मिला। अगला प्रश्न है, 30 अप्रैल 2023 को अमेरिका के किस राज्य की राज्य में दिवाली की आधिकारिक छुट्टी घोषित की गई? पेंसिल्वेनिया में दिवाली पर आधिकारिक छुट्टी की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, 30 अप्रैल 2023 को यूरोपीय देश के साथ नॉर्थ सी समिट का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों बेल्जियम में किया गया नॉर्थ सी समिट का आयोजन। अगला प्रश्न है, 30 अप्रैल 2023 को प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोबल रेसा पूरी करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो अभिलाष टॉमी बने हैं गोल्डन ग्लोबल रेस पूरी करने वाले पहले भारतीय। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है 30 अप्रैल 2023 को प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोबल रेस पूरी करने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो अभिलाषा टॉमी बने हैं गोल्डन ग्लोबल रेस पूरी करने वाले पहले भारतीय। अगला प्रश्न है, 30 अप्रैल 2023 को किस राज्य को स्वच्छता के लिए HUDCO पुरस्कार मिला है? तो उत्तर प्रदेश को मिला है। अगला प्रश्न है, 1 मई 2023 को साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक कहाँ हुई? तो लक्षद्वीप में हुई साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक। अगला प्रश्न है, 1 मई 2023 को भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज अंजी खंडन कहाँ बनकर तैयार हुआ? तो जम्मू कश्मीर में तैयार हुआ है बनकर। अगला प्रश्न है, यूरोप में रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्ति कौन है? तो भारत है। यूरोप में रिफाइंड ईंधन का सबसे आपूर्ति करने वाला देश भारत है। अगला प्रश्न है, 1 मई 2023 को आरबीआई के अनुसार कौन सा राज्य लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में शीर्ष पर रहा है? तो तमिलनाडु सरकार लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में शीर्ष पर रहा है। अगला प्रश्न है, 1 मई 2023 को डिंग लिरेन किस देश के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बने? तो डिंग लिरेन चीन के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बने। अगला प्रश्न है, अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता? तो सर्जियो पेरेज के द्वारा जीता गया अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स। अगला प्रश्न है, 1 मई 2023 को इन्फोसिस को पीछे छोड़ भारत की छठी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी? तो आईटीसी बनी। इन्फोसिस को पीछे छोड़कर भारत की छठी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी? आईटीसी बनी। अगला प्रश्न है, 2 अप्रैल 2023 को कहाँ के राष्ट्रपति ने संविधान के पुनर्लेखन के लिए जनमत संग्रह जीता? तो उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति ने संविधान के पुनर्लेखन के लिए जनमत संग्रह जीता। अगला प्रश्न है, 2 मई 2023 को किस राज्य के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में एक दुर्लभ मेलान मेलानिस्टिक बाघ मृत पाया गया? तो ओडिशा के सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में एक दुर्लभ मेलानिस्टिक बाघ मृत पाया गया। अगला प्रश्न है, दो मई 2023 को सूचना अनुसार किसे लंदन का बाफ्टा फेलोशिप मिले, मिलने जा रहा है? तो मीरा सियाल को बाफ्टा फेलोशिप मिलने जा रहा है। अगला प्रश्न है, लिपजिंग बुक पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो मारिन स्टोपनोवा के द्वारा लिपजिंग बुक पुरस्कार 2023 जीता गया। अगला प्रश्न है, दो मई 2023 को आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग में नंबर वन टेस्ट टीम कौन बन, बनी है? तो भारत बना है आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग में फर्स्ट टेस्ट टीम। अगला प्रश्न है, दो मई 2023 को किसे किंग चार्ल्स तृतीय मानद एमबीई से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर एम एन नंद कुमार को एमईबी से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न है, तीन मई 2023 को बिहार के बाद किस राज्य में पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण शुरू हुआ है? तो ओडिशा राज्य में पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण शुरू किया गया। अगला प्रश्न है, तीन मई 2023 को फोर्ब्स की 2023 की हाईएस्ट पेड एथलीट की लिस्ट में कौन शीर्ष पर रहा है? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो शीर्ष पर रहा है। अगला प्रश्न है, तीन मई 2023 को जेल में बंद किस देश के तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र का शीर्ष पुरस्कार जीता? तो ईरान के द्वारा जीता गया। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है, तीन मई 2023 को जेल में बंद किस देश के तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र का शीर्ष पुरस्कार जीता है? तो ईरान देश की तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र का शीर्ष पुरस्कार जीता। अगला प्रश्न है, किसने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब जीता? तो लूका ब्रेसल के द्वारा विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब जीता गया। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स कौन शीर्ष पर रहा है? तो नॉर्वे शीर्ष पर रहा है वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में। अगला प्रश्न है, तीन मई 2023 को एसीसी मेंस प्रीमियर कप किसने जीता? तो एसीसी मेंस प्रीमियर कप नेपाल के द्वारा जीता गया। अगला प्रश्न है, चार मई 2023 को किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना शुरू की गई? तो उत्तराखंड सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना शुरू किया गया। अगला प्रश्न है, यूएससीआईआरएफ की रिपोर्ट ने किसे विशेष चिंता का देश घोषित किया? तो भारत को विशेष चिंता का देश घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, चार मई 2023 को राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण में किस राज्य को अभिनव राज्य का स्थान दिया गया? तो कर्नाटक राज्य को राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण के अनुसार अभिनव राज्य का स्थान दिया गया। अगला प्रश्न है, ओडीएफ प्लस रैंकिंग में किसने पहला स्थान हासिल किया? तो वायनाड के द्वारा ओडीएफ पल्स रैंकिंग में प्रथम स्थान मिला है। अगला प्रश्न है, पाँच मई 2023 को किसे फ्रांस की वेस्टल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया? तो नरेंद्र मोदी को किया गया। अगला प्रश्न है, किसने अपना पहला इतालवी सीरी ए खिताब जीता? तो नेपाल के द्वारा इतालवी सीरी ए खिताब जीता गया। अगला प्रश्न है, पाँच मई 2023 को किस देश ने अपना खुद की chat GPT giga chat launch किया है? तो रूस के द्वारा अपना खुद का चैट जीपीटी गीगा लॉन्च किया, गीगा चैट लॉन्च किया गया। अगला प्रश्न है, छः मई 2023 को वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने? तो सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बाबर आजम बने। कौन बने? बाबर आजम बने। अगला प्रश्न है, किस देश ने basic plan on ocean policy को अपनाया? तो basic plan on ocean policy को जापान के द्वारा अपनाया गया। किसके द्वारा अपनाया गया? जापान के द्वारा अपनाया गया। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, छह मई 2023 को किस देश के एथलीट निजेल ओमास पर डोपिंग की वजह से तीन साल का प्रतिबंध लगा है? तो बोत्सवाना के एथलीट निजेल ओमास पर डोपिंग की वजह से तीन साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बन रहा है? तो असम में बन रहा है भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क। कहाँ बन रहा है? असम में बन रहा है। अगला प्रश्न है, छः मई 2023 को कहाँ हिंसा भड़कने के लिए के बाद केंद्र ने अनुच्छेद 355 लागू किया? तो हिंसा भड़काने के बाद केंद्र सरकार ने अनुच्छेद 355 मणिपुर पे मणिपुर में लागू किया। कहाँ किया? मणिपुर में। अगला प्रश्न है, कोंध जनजाति द्वारा किस राज्य में बिहान मेला मनाया गया? तो बिहान मेला ओडिशा में मनाया गया। कहाँ मनाया गया? ओडिशा में मनाया गया। अगला प्रश्न है, सात मई 2023 को किसने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो बीआरओ के द्वारा सात मई को अपना स्थापना दिवस मनाया गया। अगला प्रश्न है, सात मई 2023 को भारत के star javelin athlete Neeraj Chopra ने किस इवेंट में गोल्ड मेडल जीता? तो दोहा डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया। अगला प्रश्न है, सात मई 2023 को भारतीय सेना ने कहा बुलंद भारत अभ्यास आयोजित किया? तो बुलंद भारत अभ्यास अरुणाचल प्रदेश में भारतीय सेना के द्वारा आयोजित किया गया। कहाँ किया गया? अरुणाचल प्रदेश में किया गया बुलंद भारत अभ्यास का आयोजन। अगला प्रश्न है, सात मई 2023 को बंगाल की खाड़ी में उठने वाले चक्रवाती तूफान मोचा को किस देश के द्वारा नाम दिया गया? तो यमन के द्वारा नाम दिया गया मोचा। अगला प्रश्न है, भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो चंडीगढ़ में किया गया भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन। अगला प्रश्न है, आठ मई 2023 को बाइडन प्रशासन में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो नीरा टंडन को नियुक्त किया गया बाइडन प्रशासन में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में। अगला प्रश्न है, आठ मई 2023 को किस देश के अंतरिक्ष यान दो सौ छिहत्तर दिनों बाद पृथ्वी पर लौटा? तो चीन चीन का अंतरिक्ष यान दो सौ छिहत्तर दिन बाद पृथ्वी पर लौटा। अगला प्रश्न है, आठ मई 2023 को भारत और किस देश के बीच भोलागंज में पहले बॉर्डर हाट का उद्घाटन किया? तो बांग्लादेश बांग्लादेश के बीच भोलागंज में पहले बॉर्डर हाट का उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न है, आठ मई 2023 को जम्मू कश्मीर के बाद कहाँ लिथियम के भंडार की खोज हुई है? तो राजस्थान में खोज हुई है। जम्मू कश्मीर के बाद राजस्थान में भी लिथियम के भंडार की खोज की गई है। अगला प्रश्न है, आठ मई 2023 को आईपीएल इतिहास में 7000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो विराट कोहली बने हैं आईपीएल इतिहास में 7000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी। अगला प्रश्न है, आठ मई 2023 को नई इमारतों में गैस स्टोव के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला अमेरिकी राज्य कौन सा है? तो न्यूयॉर्क है। गैस स्टोव में इस्तेमाल, गैस स्टोव के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिकी राज्य कौन है? न्यूयॉर्क है। अगला प्रश्न है, किस राज्य की पुलिस विशेष अभि, अभियान ऑपरेशन मर्यादा चला चला रही है? तो ऑपरेशन मर्यादा उत्तराखंड के द्वारा चलाया जा रहा है। किसके द्वारा चलाया जा रहा है ऑपरेशन मर्यादा? तो उत्तराखंड के द्वारा चलाया जा रहा है। अगला प्रश्न है, नौ मई 2023 को नौ साल के प्रतिबंध के बाद किस राज्य में कोयला खनन कानूनी रूप से फिर से शुरू हो गया? तो मेघालय राज्य में नौ साल के प्रतिबंध के बाद फिर से कोयला का खनन शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, नौ मई 2023 को बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो उत्तर प्रदेश पहला राज्य बना है। बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य कौन बना है? उत्तर प्रदेश बना है। अगला प्रश्न है, नौ मई 2023 को कहाँ आसियान शिखर सम्मेलन शुरू हुआ है? तो नौ मई को आसियान शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया में हुआ है। कहाँ हुआ है? इंडोनेशिया में हुआ है। अगला प्रश्न है, किस राज्य के तुंगनाथ मंदिर को राष्ट्रीय महत्व का मंदिर घोषित किया गया? उत्तराखंड के तुंगनाथ मंदिर को राष्ट्रीय महत्व का मंदिर घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, नौ मई 2023 को भारत ने किस देश में सितवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया है? तो सितवे बंदरगाह म्यांमार में स्थित है और म्यांमार के सितवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया गया। अगला प्रश्न है, तीसरी जी ट्वेंटी विश्व कार्य समूह की बैठक कहाँ हुई? तो गोवा में हुई है तीसरी जी ट्वेंटी विकास कार्यक्रम समूह की बैठक। अगला प्रश्न है, दस मई 2023 को किस देश ने पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग की मेजबानी की? तो जर्मनी के द्वारा पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग की मेजबानी की गई। अगला प्रश्न है, दस मई 2023 को किस मंत्रालय ने लर्निंग मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम सक्षम लॉन्च किया है? तो स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा लर्निंग मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम सक्षम को लॉन्च किया गया है। किसको लॉन्च किया गया? सक्षम को। अगला प्रश्न है, 10 मई 2023 को किस राज्य में इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि को लॉन्च किया गया? तो हिमाचल प्रदेश में महिला इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि को लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, 10 मई 2023 को किसने Laureus sportsman of the year 2023 award जीता? तो लियोनल मेसी के द्वारा Laureus sportsman of the year 2023 का अवार्ड जीता गया। अगला प्रश्न है, 10 मई 2023 को किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से मुक्त किया है? तो श्रीलंका श्रीलंका देश के सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को अपराध के श्रेणी से मुक्त कर दिया, यानी कि इसे कोई भी अपराध नहीं माना जाएगा समलैंगिकता को। ये कौन से सरकार ने किया, कौन से देश के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा? तो श्रीलंका के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अगला प्रश्न है, छठवें भारतीय छठवें भारतीय महासागर सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो छठवें भारतीय महासागर सम्मेलन की मेजबानी ढाका के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? ढाका के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, चलने का अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य कौन है? तो चलने के अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य पंजाब है। अगला प्रश्न है, 11 मई 2023 को किसने आईसीसी के ग्लोबल स्पॉन्सर के रूप में भारत पे की जगह ली है? तो मास्टर कार्ड ने आईसीसी के मास्टर कार्ड ने ग्लोबल स्पॉन्सर के रूप में भारत पे की जगह ले ली है। अगला प्रश्न है, 11 मई 2023 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सी हैरियर संग्रहालय का उद्घाटन किया? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सी हैरियर संग्रहालय का उद्घाटन किया है। आज के सेशन का लास्ट प्रश्न है, वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्रश्न है, 11 मई 2023 को सेल्फ एम्प्लॉयड कस्टमर्स के लिए किस बैंक ने रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया गया। तो हमारा आज का सेशन यहीं तक था। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमसे जुड़े रहिए ताकि हमारी ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।